Hello friends, welcome to my YouTube channel Sudha. मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ मशरूम मटर मसाला की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और इस सब्जी को सर्दियों के सीज़न में खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। मशरूम मटर मसाला बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर लिए है आधा किलो मटर। मटर के छिलकों को मैंने अलग कर दिया है और ढाई सौ ग्राम मशरूम लिया है। मशरूम मटर मसाला की ग्रेवी बनाने के लिए दो प्याज लेंगे, चार टमाटर, चार हरी मिर्च, अदरक और कुछ लहसुन की कलियाँ। यहाँ पर हम खड़े मसालों का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। और सब कुछ मैंने यहाँ रफली काट लिया है। प्याज हो, टमाटर हो, हरी मिर्च हो या अदरक या लहसुन, सबको मैंने रफली काटा हुआ है। और अब मशरूम को काट कर तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर मशरूम के चार टुकड़े किए हैं। पहले एक मशरूम को आधा कट कर लेंगे, उसके बाद आधे मशरूम में से आधा कट कर देंगे। इस तरह से मशरूम को चार टुकड़ों में काट कर तैयार किया है। अगर मशरूम बड़े-बड़े हैं तो आप मशरूम के छः टुकड़े भी कट कर सकते हैं। इसी तरह से मैंने अपने सारे मशरूम कट कर तैयार कर लिए हैं। अब इन्हें हम एक प्याले में रख लेंगे और मशरूम को अच्छे से धो लेंगे। मशरूम को धोने के लिए मैंने हल्का गर्म पानी लिया है। गर्म पानी इसलिए लिया ताकि इसमें जितनी भी इम्प्योरिटी है, यानी कि गंदगी है, वो सारी निकल जाए। और आप एक से दो मिनट ऐसे करना और इसे अच्छे से क्लीन कर लेना। क्लीन करने के बाद इसे एक प्लेट में निकाल लेना। ये हमने प्लेट में निकाल लिए हैं। अब चलते हैं अपनी ग्रेवी की तरफ। ग्रेवी बनाना इस बार मैंने थोड़ा सा अलग मेथड यूज किया है। ये मेथड बहुत बढ़िया है, आसान है ग्रेवी बनाने के लिए। और अब हम कढ़ाई में दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म करेंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। सबसे पहले हम रफली कटी हुई प्याज डालेंगे। इसको आपको हल्का गोल्डन ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। ऐसे एकदम डार्क कलर नहीं चाहिए हमें प्याज का, हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर चाहिए, यानी कि इसका कच्चापन दूर करना है। अच्छे से चलाते रहें। ये देखो थोड़ी देर में प्याज का कलर चेंज हो जाएगा। और ये आप देख सकते हैं कि प्याज का कलर चेंज हो गया है। और अब इसमें डाल देंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और इनको एक से दो मिनट और भूनेंगे ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। और फिर आप यहाँ पर हम रफली कटे हुए टमाटर भी डाल देंगे।
अब हमें टमाटर को अच्छे से गलाना है और जब टमाटर हमारे गल जाएंगे तो हमारी वैसे ग्रेवी तैयार हो जाएगी। टमाटर को अच्छे से गलाने के लिए यहाँ पर नमक डालना भी बहुत ज़रूरी है। नमक से हमारे टमाटर जल्दी ही गल जाते हैं। और अब पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। और जब आप ढककर पका रहे हो तो इसे बीच-बीच में देखते भी रहना है ताकि जो ये हमारा मसाला है वो जले ना। पकाना आपको तब तक है जब तक आपके टमाटर सॉफ्ट ना हो जाएं। और वापस फिर से ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए। और ये आप देख सकते हैं कि टमाटर हमारे पक चुके हैं। और अब हम इन्हें करेंगे ग्राइंड। ग्राइंड करने से पहले इन्हें हम ठंडा कर लेंगे पाँच मिनट के लिए। ठंडे होने के बाद आप अपनी सुविधा अनुसार इसे ग्राइंड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ग्राइंड कर रही हूँ चॉपर में। चॉपर में ग्राइंड करना बहुत ही आसान है। ये देखिए मैंने चॉपर में अपने सारे मसालों को रख ली, भर लिया है। अब इसे मैं हल्का सा चलाऊंगी और इसे चलाते हुए इसे ग्राइंड कर लूँगी। आप चाहें तो मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा पेस्ट हमारा बनकर आया है। और ये हमारा पेस्ट बनकर तैयार हो चुका है। अब चलते हैं अपनी मसाला ग्रेवी की तरफ। मसाला ग्रेवी बनाने के लिए हम दो बड़े चम्मच कढ़ाई में ऑयल डालेंगे। और ये आप सोच रहे होंगे कि ऑयल गर्म होने के बाद ये डायरेक्ट पेस्ट डाल दिया है। जी नहीं, ऐसा नहीं है। एक्चुअली मुझसे थोड़ी सी वीडियो कट गई थी, इस वजह से ये ऐसा हो गया है। लेकिन आप घबराएं नहीं, मैं आपको बता देती हूँ। ऑयल गर्म होने के बाद जीरा डालेंगे और उसके बाद एक तेज़ पत्ता, उसके बाद आप पेस्ट डालेंगे। पेस्ट को हम तब तक भूनेंगे जब तक पेस्ट से हमारा ऑयल अलग ना हो जाए। और अब हम ऐड करेंगे सूखे मसाले, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर और दो चम्मच सब्जी मसाला डाल देंगे। अब इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मसालों को कैसे भूनना है ये तो आप जानते ही हैं। जी हाँ, मसालों को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि मसालों से तेल अलग ना हो जाए। गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे और मसालों को हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे जिससे कि हमारा मसाला जल ना जाए। लगभग मसाला हमारा पककर तैयारी हो चुका है। अब इसे हम और पकाएंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी डालने के बाद अब इसे ढककर पकाएंगे करीब पाँच मिनट के लिए। हमें मसालों को तब तक पकाना है जब तक कि मसालों से तेल अलग ना हो जाए।
ये हम ढक देते हैं। पाँच मिनट हो चुकी हैं और ये आप देख सकते हो कि ग्रेवी में हमारा तेल अलग हो रहा है। इसे आप बीच-बीच में चेक करते रहना है, जैसे कि हमारी ग्रेवी चिपक ना जाए। अब आप देखोगे कि ग्रेवी में हमारा तेल अलग होना शुरू हो गया है। और अब इसमें हम डाल देते हैं मटर। मटर को अच्छे से मिक्स करेंगे मसालों में। अब इसके साथ ही हम डाल देते हैं जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। अब इन मसालों को मटर में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अगर यहाँ पर आप फ्रोज़न मटर यूज़ कर रहे हो तो मशरूम भी इसी टाइम पर डाल देने हैं, लेकिन मैं तो यहाँ पर फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पर मटर को अच्छे से पकाऊंगी। और मटर को पकाने के लिए मैंने ऐड किया है एक कप पानी। मैंने यहाँ पे मटर पकाने के लिए एक से दो कप पानी यूज़ किया है। आप अपनी ग्रेवी के हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। तो एक कप पानी और डाल दूँगी। पानी डालने के बाद मटर को हम पकने देते हैं। पाँच मिनट के लिए ढक देते हैं। पाँच मिनट बाद हम मटर को चेक कर लेते हैं। मटर हमारी पक चुकी है। अब इसमें हम ऐड कर देते हैं मशरूम। मशरूम को मटर मसाला में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। यहाँ पर आप मशरूम को फ्राई करके भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ मशरूम को फ्राई नहीं किया है। मशरूम को हमें पकाना भी है। मशरूम को पकाने के लिए मुझे अपनी ग्रेवी में पानी कम लग रहा है, तो मैं यहाँ एक कप पानी और ऐड कर देती हूँ। और उसके बाद सात से आठ मिनट तक और पकाएंगे। ढक देते हैं और इसे बीच-बीच में चेक करते रहना है कि सब्ज़ी हमारी चिपक ना जाए। मशरूम को हमें अच्छे से पकाएंगे। मशरूम हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है और जिन लोगों को लो बीपी की प्रॉब्लम होती है उन्हें मशरूम ज़्यादा से ज़्यादा डाइट में लेने चाहिए। इस सब्ज़ी को बनाना बहुत ही आसान है और इसके मसाले भी आपको घर में बहुत ही आराम से मिल जाएंगे। थोड़ी देर के लिए और पकाते हैं।
अब हमारा मशरूम गल चुका है और मटर भी गल चुकी है। एकदम स्पाइसी वाली सब्जी बनी है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी। मुझे थोड़ी सी गाढ़ी ग्रेवी पसंद है, मैंने इसको ऐसे बनाया है। और अगर आपको थोड़ी लिक्विड वाली पसंद है तो इसमें आप पानी और ऐड कर सकते हैं। तो मशरूम मटर मसाला की सब्जी तैयार है। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देते हैं और हरे धनिया को सब्जी में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब इसे ढक देंगे और एक प्याले में निकाल लेंगे। इतनी सी सब्जी तीन से चार लोगों के लिए पर्याप्त है। मशरूम मटर मसाला को आप चपाती, नान या पूड़ी पराठा के साथ सर्व कर सकते हैं। मशरूम की सब्जी बिल्कुल पनीर जैसी लगती है और इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी और आयरन होता है। यह हमारे हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक करें जिससे कि मेरी फ्यूचर की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanks for watching my video.